हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए साप्ताहिक राशिफल। ये फर्स्ट जनवरी से लेकर सेवन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। तो सबसे पहले एरीज से शुरू करते हैं। एरीज आप लोगों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है द हर्मिट रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि या तो एक अकेलापन आप इस वीक चाह रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं और बहुत एक्टिवली आप चीज़ों में खुद को नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं। कुछ एरीज या फिर बहुत सारे एरीज के लिए हो सकता है कि आप चीज़ों के बहुत डिटेल में जा रहे हैं, एक इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रह रहे हैं, एक मिसिंग फीलिंग भी साथ ही साथ आप महसूस कर सकते हैं। और कार्ड की तरफ से आप लोगों के लिए यही एडवाइस होगी कि इतनी भी डिटेल में आप चीज़ों के ना चले जाएं कि फिर आप परेशान हों। एंड, uh, कहीं किसी चीज़ को ढूंढते हुए, कहीं चीज़ किसी चीज़ की सर्च आप लोगों के लिए रहते हुए दिख रही है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप रिसर्च किसी चीज़ को लेकर कर रहे हैं। फिर से मैं आपको यही कहूँगी कि ऐसी एनर्जीज़ में रहना बहुत अच्छी बात होती है। इनफैक्ट कभी-कभी हमें ऐसी एनर्जीज़ में रहना चाहिए, लेकिन जब किसी भी चीज़ के बहुत डिटेल में हम जाते हैं तब फिर हम परेशान होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे एंड लकी कलर्स आप लोगों के लिए होंगे all shades of yellow. Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक के लिए कार्ड है टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करता है। तो किसी भी लेवल में, किसी भी लाइफ के एरिया में किसी भी तरीके की एंडिंग बिगनिंग या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं, क्योंकि ये सोर्ड्स का कार्ड है तो कहीं एंडिंग बिगनिंग इतनी कंफर्टेबल नहीं रहती हुई दिख रही है। कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज रह सकते हैं, लेकिन देखिए अच्छी बात यही है कि एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे आ रही है। कितनी बारी क्या होता है ना कि हम पुरानी चीज़ों के साथ इतना अटैच होते हैं कि नई बिगनिंग चाहते हैं, लेकिन उसी को लेकर थोड़े से अप्रीहेंसिव भी हो जाते हैं और पुरानी चीज़ों को नहीं लेट गो कर पाते हैं। तो मैसेज इस वीक के लिए आप लोगों के लिए यही है कि जितना आप लेटिंग गो वाली एनर्जीज़ में रहेंगे और जो भी नई चीज़ें आपकी लाइफ में आने के लिए रेडी हैं उनके लिए आप ओपन आर्म से you know एक वेलकमिंग वाली एनर्जीज़ में रहेंगे, उतना ही इस वीक को आप बेहतर करेंगे। और एक और मैसेज इस कार्ड का है कि जो भी वर्स्ट था, जो भी इश्यूज थे, चैलेंजेस थे, वो कहीं अब जा चुके हैं। अब जो आएगा वो आपकी लाइफ में बेटर ही लेकर आएगा। So with a positive hope start this new week and आप देखेंगे कि चीज़ें भी आपकी लाइफ में बढ़िया ही रहेंगी। लकी कलर आप लोगों के लिए होगा all shades of blue and significant day आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। जेमिनी यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ और ये कार्ड कहता है कि अगेन कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं, लेकिन कहीं you know आप बहुत ही स्ट्रांगली, बहुत ही विल पावर, बहुत ही डिटर्मिनेशन के साथ इन्हीं चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। एंड ये कार्ड का मैसेज भी आप लोगों के लिए यही है कि आपके अंदर बहुत ज़बरदस्त एक पावर है और इस पावर को अगर आप रियलाइज़ करेंगे तो कोई भी चीज़ बियॉन्ड द पॉइंट आपको परेशान नहीं कर पाएगी।
और इस वीक हो सकता है जेमिनीज़ की बहुत एक सब्र, बहुत एक पेशेंस रखने की ज़रूरत हो। कुछ जेमिनीज़ के लिए हो सकता है कि ये सब्र, ये पेशेंस आप रख पा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं। और आपके लिए मैसेज यही है कि जितना अगेन आप सब्र, पेशेंस के साथ चीज़ों को डील करेंगे, जितना आप will power determination रखेंगे, उतना ही इस वीक को आप अपने लिए आसान करेंगे, उतना ही ये वीक आपका बहुत ही स्मूथली पास हो जाएगा। And by the end of the week आप बहुत बेटर भी फील करेंगे। सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए है फ्राइडे एंड लकी कलर्स आप लोगों के लिए हैं ऑल ब्राइट शेड्स। कैंसर यानी कि कर्क राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है एट ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहीं हार्डवर्क की बात करता है, डेडिकेशन की बात करता है, बहुत ही एक डिवोशन के साथ चीज़ों को करने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, सब कैंसेरियंस के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। इनफैक्ट मैं कहूँगी लाइफ के एरियाज जिसमें आप ये हार्डवर्क कर रहे हैं, डिवोशन डेडिकेशन के साथ चीज़ें डील कर रहे हैं, वो सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है जिसमें आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है और कहीं एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी रह सकती है, या फिर स्टेबिलिटी सिक्योरिटी कैसे आए उस पर फोकस कर रहे हैं। इस वीक आपको मैटर नहीं करेगा कि आपको गेन हो रहा है नहीं हो रहा है, आप सिर्फ और सिर्फ अपने काम पे फोकस कर रहे हैं। कुछ कैंसेरियंस के लिए लिटरली हो सकता है एक वर्कोहॉलिक वाली एनर्जीज हैं, कुछ के लिए हो सकता है again over hard work, over effort आप कर रहे हैं, बट आपका जो भी हार्ड वर्क है डेफिनेटली आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट देगा। एंड यस, uh, आपके लिए काफ़ी न्यूट्रल और काफ़ी अच्छा ये वीक जाता हुआ दिख रहा है, specially with regards to work. And lucky colour आप लोगों के लिए होगा all shades of yellow. Significant day आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। लियो यानी कि सिंह राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है द वर्ल्ड रिवर्स। और देखिए जब भी रिवर्सल आता है आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि रिवर्सल कहीं अपराइट कार्ड की एनर्जीज के लिए ब्लॉकेज की बात करता है, जिसको आप एक अवेयरनेस के साथ कॉन्शियसली उसके ऊपर काम करके ओवरकम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए किसी काम को हो सकता है आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं, किसी चीज़ को क्लोज करना चाह रहे हैं। अब ये कोई भी चीज़ हो सकती है, इनफैक्ट सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है, प्रोजेक्ट हो सकता है, अगेन कोई भी काम हो सकता है जिस पे आप काम कर रहे हैं। कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड, रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, कोई क्लोजर चाह रहे हैं। अब यहाँ पर मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आपका रिलेशनशिप एंड हो रहा है, please I am not saying that. कभी-कभी होता है ना कि किसी ने हमें कोई बात कह दी, हमें चुभ गई और कहीं वो अधूरी सी बात रह गई, उससे रिलेटेड हमें क्लोजर नहीं मिला। कुछ के लिए, फिर से मैं कह रही हूँ, कुछ के लिए ऐसा रह सकता है। यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल दिया है, but yes definitely you know किसी चीज़ को कंप्लीट करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, नहीं हो पा रहा है। और कुछ कैंसेरियंस को ऐसा, सॉरी लियोस को ऐसा लग सकता है कि आपको वो अप्रिसिएशन, रिकग्निशन नहीं मिल रहा जो आप चाहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड, जैसे वीज़ा, पासपोर्ट या फिर आउट ऑफ द कंट्री कोई आपका लव्ड वन है, क्लोज वन है, या फिर अगर आप का काम you know out of country से रिलेटेड है तो उससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह रहे हैं। एंड लकी कलर आप लोगों के लिए होगा all shades of green and significant day आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। वर्गो यानी कि कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ कप्स। ये कार्ड हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है। ये कार्ड विश भी सच होने की या फिर ट्रू होने की बात करता है। तो कुछ वर्गोस के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी इस वीक पूरी हो रही है। कुछ के लिए छोटी मोटी डिज़ायर हो सकती है, कुछ के लिए कोई बड़ी डिज़ायर हो सकती है। एंड कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग ज़्यादा इस वीक रहती हुई दिख रही है और अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ आप क्वालिटी टाइम या फिर ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। नटशेल में काफ़ी एक हैप्पीनेस, जॉय, सेलिब्रेशन, फन, मज़ा, मस्ती आप लोगों के लिए इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। guidance आप लोगों के लिए होगी कि आप ओवर ईटिंग, ओवर ड्रिंकिंग या ओवर फन, मज़ा, मस्ती में खुद को इन्वॉल्व ना करें, क्योंकि बाद में आप थोड़ा सा रिग्रेट कर सकते हैं, not in a bad way but in a positive way. तो ऑल इन ऑल ये वीक आपका काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। लकी कलर आप लोगों के लिए होगा all shades of red, maroon and rust. Significant day आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। लिब्रा यानी कि तुला राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है द सन। हम सब जानते हैं जब सुबह सूरज आता है, अंधेरा गायब होता है, हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर होती है और बहुत you know एक उम्मीदें भी नई, नया दिन लेकर आता है। और इसी तरीके की एनर्जीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक यानी कि सॉरी ये वीक लेकर आ रहा है। फर्स्ट जनवरी से लेकर सेवन जनवरी तक happiness, joy, clarity, success, victory सभी कुछ इस वीक में आपके लिए रहता हुआ दिख रहा है। बहुत एक वाइब्रेंट सी एनर्जीज, बहुत एक you know bright energies इस वीक आप लोगों के लिए किसी पर्टिकुलर लाइफ के एरिया में या फिर सारे ही लाइफ के एरियाज में रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक आप लोगों के लिए बहुत अमेजिंग, बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड लकी कलर्स आप लोगों के लिए होंगे जो भी समुद्र के कलर होते हैं, sea green, sea blue and significant day आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है पेज ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहीं बहुत ही प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है और ऐसा ही आप भी करते हुए दिख रहे हैं। मनी, पैसा आप लोगों के लिए अहम रह सकता है और छोटा मोटा एक you know steps आप जो भी चाहते हैं उसके लिए लेते हुए दिख रहे हैं। इस वीक आप रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, चांस नहीं लेना चाह रहे हैं, या तो कोई यंग इंसान है आपकी लाइफ में जो एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी ला रहे हैं जिनकी वजह से आप अच्छा फील कर रहे हैं, या फिर आपकी पेज ऑफ पेंटिकल्स वाली एनर्जीज रह सकती हैं जहां पर बहुत एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से बेबी स्टेप्स आप ले रहे हैं एंड किसी न्यूज़ मैसेज ईमेल का अगर आप वेट कर रहे हैं आपको मिल सकता है ये मैसेज, न्यूज़ ईमेल भी मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, प्रोफेशनल फ्रंट, करियर से रिलेटेड मिलता हुआ ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। थोड़ा सेफ, थोड़ा सिक्योर, थोड़ा रूटीन वर्क पे आप ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं, या फिर यही चीज़ें आप लोगों के लिए रह रही हैं। एंड लकी कलर आप लोगों के लिए होगा all shades of blue. Significant day आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। सजिटेरियस यानी कि धनु राशि वालों के लिए कार्ड है इस वीक के लिए पेज ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है या तो आप ओवर एक्साइटेड, ओवर एंथुजियास्टिक किसी चीज़ को लेकर रह रहे हैं, या फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट थोड़ा सा लो रह रहा है, और इसी चीज़ में बैलेंस मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीक हो सकता है कि आप थोड़ा सा जोश में होश खो दें। इसका मतलब ये नहीं है कि कुछ गलत हो रहा है, बट डेफिनेटली इसका मतलब ये है कि कोई भी नई चीज़ स्टार्ट कर रहे हैं या फिर किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं, अपने साथ अपनी चेकिंग कर लें कि आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं, क्योंकि एक्साइटमेंट में आप कुछ चीज़ों को शुरू कर सकते हैं, कुछ चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व कर सकते हैं और बाद में उसमें आपका इंटरेस्ट खो सकता है। तो जिस भी काम में खुद को इन्वॉल्व करें, थोड़ा सा फिर से कहूँगी अपने साथ एक चेकिंग कर लें कि आप वाकई में इस चीज़ को चाहते हैं। और फिर से कहूँगी कि अपने एनर्जी लेवल्स को मेंटेन करके रखें। किसी news, message, email, phone call का वेट है तो वो डिले हो सकता है, हो सकता है इस वीक आपको ना मिले। और कुछ के लिए यस ये भी हो सकता है कि कोई बच्चा आपकी लाइफ में है जिसकी वजह से आपकी you know energy levels में थोड़ा सा बैलेंस नहीं रह पा रहा है, यानी कि आप या तो ओवर एक्साइटेड हो रहे हैं या फिर आपका एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म थोड़ा सा लो रह रहा है। एंड लकी कलर्स आप लोगों के लिए होंगे जो भी समुद्र के कलर हैं, sea green, sea blue and significant day आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा इमोशनल, थोड़ा सा सेंटिमेंटल आप चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है और ख़ासकर मुझे लग रहा है कैप्रिकॉन्स पास्ट की किसी चीज़ पे या तो आप फोकस कर रहे हैं, और ये सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए पास्ट का कोई इवेंट, पास्ट की कोई सिचुएशन हो सकती है, कुछ के लिए पास्ट का कोई कनेक्शन, पास्ट की कोई बात हो सकती है, और कुछ के लिए हो सकता है कि पास्ट से कोई चीज़ आपकी लाइफ में अभी आ रही है, करंट लाइफ सिचुएशन में आ रही है, जो किसी ना किसी लेवल पे आपको इम्पैक्ट कर रही है, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा इमोशनल हो रहे हैं। और देखिए, अगर पास्ट की कोई चीज़ अभी आपकी लाइफ में आ रही है, वो भी सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए कोई कनेक्शन, कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए कोई सिचुएशन, कोई इवेंट हो सकता है। ऑल इन ऑल देखिए, कहीं लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ इंटरेक्शन आप कर रहे हैं, लेकिन इमोशंस अप एंड डाउन रह सकती हैं।
थोड़ा सा किसी चीज़ को हो सकता है कुछ कैप्रिकॉन्स मिस भी कर रहे हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। लकी कलर्स आप लोगों के लिए होंगे all shades of blue indigo. अब देखते हैं एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है। तो आप लोगों के लिए कार्ड है लवर्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि रिलेशनशिप्स में किसी लेवल पे डिस्टेंस आ सकता है। इसके लिए सब एक्वेरियस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन मिसकम्युनिकेशन ज़्यादा एक रीज़न रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर देखिए लवर्स का कार्ड बहुत ही एक पैशनेट एनर्जीज की बात कर रहा है। तो फिर से देखिए ओवरऑल या तो रिलेशनशिप्स पे आपका फोकस है, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट में जो लोग आपके साथ काम करते हैं उन रिलेशनशिप्स पे आप फोकस कर रहे हैं, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट में जो भी आपके लव्ड वंस हैं, क्लोज वंस हैं, उन पे ज़्यादा फोकस रह रहा है। और जो भी हो कहीं देखिए फिर से कहूँगी मिसकम्युनिकेशन रह सकता है, किसी भी लेवल पे डिस्टेंस रह सकता है। देखिए ये वीकली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कुछ नहीं होगा, छोटी मोटी चीज़ें, छोटे मोटे इश्यूज आपको बॉदर कर सकते हैं। और मैं आपको यही कहूँगी अपना कम्युनिकेशन क्लियर रखें एंड कोशिश करें जो भी छोटे मोटे इश्यूज़ हैं ये इतना भी ज़्यादा आपके माइंड में बड़े ना हो जाएं या फिर किसी भी रीज़न की वजह से ये चीज़ें इतनी बड़ी ना हो जाएं कि आप लोगों के बीच में डिस्टेंस बढ़े। Try to resolve things, try to solve things. और फिर से कहूँगी कम्युनिकेशन अपने लव्ड वंस या फिर प्रोफेशनल फ्रेंड में कोलीग्स, कोवर्कर्स के साथ क्लियर रखें। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा again all shades of blue indigo and significant day आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। पाइसेस यानी कि मीन राशि वालों के लिए इस वीक के लिए कार्ड है सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि एक मूवमेंट, एक शिफ्ट पाइसेस आप लोग इस वीक चाह रहे हैं। जो भी काम पे आपका फोकस है, जो भी चीज़ पे आपका फोकस है, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट हो सकता है, कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है। आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। एक स्टक एनर्जीज किसी भी लेवल पे महसूस कर सकते हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है पाइसेस आप किसी भी लेवल पे चेंजेस आप किसी भी लाइफ के एरिया में चाह रहे हैं और वो चेंजेस नहीं हो रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा आप स्टक महसूस कर सकते हैं। देखिए ये वीकली रीडिंग है, बहुत बड़ा कोई मसला या बहुत बड़ी चीज़ नहीं होगी, बहुत ही छोटी मोटी चीज़ें होंगी। और मैं आपको यही कहूँगी कि थोड़ा सा चीज़ों को लाइटली लें, अपना स्टेट ऑफ माइंड पॉजिटिव रखें और एक एक्सेप्टेंस भी लेकर आएँ, अपनी तरफ से पूरा एफर्ट करें। लेकिन इसके बावजूद भी जिस तरीके से आप चाह रहे हैं उस तरीके से अगर चीज़ें आगे नहीं बढ़ रही हैं तो again positive frame of mind ज़रूर रखें। कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं लेकिन ट्रैवल से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि व्हीकल से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले रह रहे हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए अगेन होगा all shades of blue indigo. And I think ये तीसरा कार्ड है जो सैटर्न यानी कि शनि से रिलेटेड है और आप लोगों के लिए भी इसीलिए पाइसेस सिग्निफिकेंट डे होगा सैटरडे।